हर उस मारत को शरमानी चाहिए जिसकी मा, बहन, बैटी, पैठी हुई है और वो निकल कर इस बात पे कोई हंदामा नहीं काटते। आज जम ये कहने पे मजबूर है कि अभी हिंदुस्तान आजाद नहीं जब नगे बारात माता कि छीन पर चीन पर चाहिए आरत के साथ ही माता के साथ ही जун-ग्याति होती होती रहेगी जब तक हम आजाद नहीं है देखिए आज इतना बुरा वाफ्त आ गया है जिस मुल्क में हम रहते हैं कि हम लोगों को आज अपना मूँ बंद करके अपना एक एजिटेशन दर्ज करवाना पढ़ रहा है हमारा आज का जो यह साइलेंट प्रोटेस्ट है वुमें इंडिया मुवमेंट एक और्गनाइजेशन जो बाराए स्टेट्स में कुछ सालों से और्टों के एंपावर्मेंट और अप्लिक्मेंट के लिए काम करती है हमने पिछले कुछ एक महीने से एक कैमपेंड स्टार्ट किया हुआ है आप देख सकते हैं इस कैमपेंड का जो हमने टाइटल दिया है कि वुमें सेफटी ठीक है एक टनेक्टिव रेस्पॉंसिबिट और उसी के चलते हुए जो तशद्दूत सामने आता है यानि ओड़तों के साथ जिस तरीके का जुन हम देख रहे हैं खास तोर से अंडर दा रिजीम ऑफ बीजेबी गॉर्मेंट के ऐसा मालूम होता है जैसे पावर में बैठे में लोग इसको सपोर्ट करते हैं रेप की घ आना चाहती है सोशल इश्यूस के ओपर उनको बहाइंड अबास डाल दिया जाता है या फिर लिंचिंग बुल्डोजर में जो औरते सफ़र होती है या फिर आसाम के डिटेंशन केंप में बुरी हालत में तकलीफ में जिन औरतों को रखा जाता है ऐसे में हमने अपनी जिम पीर से कन्या कुमारी तक मुल्क में अकेले सफर कर लेगी हम उस दिन समझेंगे कि यह मुल्क आजाद है और आज यह जो 75 साल हम आजादी का गाना गाते हैं और जो हलाद हम देख रहें यह मैच नहीं होते इसलिए आज हम यह कहने पर मजबूर है कि अभी हिंदुस्तान आ कॉलकटा रेप केस से लेकर ठीके आप पीछी की हिस्ट्री देखिए या भी रोज बर रोज कोई भी ऐसी कुम्यूटी उठाइए दलित उठाइए क्रिश्टन उठाइए मुस्री उठाइए यहां तक कि आइडेंटिटी बेस अटैक भी है इस मुल्क में आइडेंटिटी देखकर हिजाब का मामला हो स्कूल कॉलेजिस में देखिए कि नर्सरी की बच्ची को नहीं चोड़ा जाता उसके बाद ट्रेन में बस में आप देखिए यहां तक कि वुमें इन यूनिफॉर्म ऑल्सो नॉट सेफ इन इस कंट्री उसके बाद सवाल उठता है लॉड और का सवाल उठता है जस्टिस सिस्टम के ओपर यही हमारी कुछ डिमांड है कि हम चाहते हैं जो तशदुद और बेहुर्मती और जो जुल्म इस वक्ट हिंदुस्तान की सरजमीन पर ओरतों के साथ हो रहा है उसको बराबर चेक होना चाहिए उसके ओपर हमारी डिमांड है कि सक सब्सक्राइब करें जो पार्टी पावर में है जो गौर्मेंट आज पार्लिमेंट में बैठी है नया पार्लिमेंट का जब इनॉग्रेशन हुआ तो मोधी जी बोले थे 30 परसंट रेजर्वेशन और तो को गिफ्ट कर रहा हूं आज तक वह गिफ्ट हाथ में आया औरतों का रीप्रेजेंटेशन लीस्ट लीस्ट है यहां पर कम से कम मिनिमाम है औरतों का रीप्रेजेंटेशन है ही नहीं 50 परसंट रिसोर्स होते वे जो रीप्रेजेंटेशन औरतों का होना चाहिए था एक दूसरी बात जो सोचल अक्टिविस्ट काम करती है उनको मूँ बन करक जो औरतों के लिए काम कर रहे हैं, यह हमने अपनी एक अखलाखी जिम्मदारी समझे है, हम इस मुल्क में रहते हैं, हमें लगता है, हमारी मॉरल उब्लिगेशन है, बलके उब्लिगेशन क्यों, बिएंगे वुमेन, यह मेरे लिए शरम की बात होगी, कि मैं तशद्दु दे आज आज आप कह रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टी जो है वो पावर में, कोई उमीद गावर्मेंट से नहीं रखना है, क्योंकि हर क्राइम इस मुल्क में गावर्मेंट सपोर्टेड है, आप देखिए कॉलकटा में जो क्राइम हुआ, जो इतनी बुरी तरीकी से एक हम कौन से जमीन पर जी रहे हैं कि सवा में रमसास ले रहे हैं उसी के चलते हमारा ये एक सालेंट प्रोटेस्स है क्योंकि हमें लगता है चीप उकार करना भी अब वादेमन नहीं रह गया, क्योंकि हम अपनी डिमांड गॉर्में तक पहुंचानी है, अगर गॉर्मेंट मे आगे बढ़कर नहीं आने लिए उसी के लिए हम यहां जमा हुए हैं, मैं आपसे क्या कह रही हूँ, आज का सबसे बड़ा प्राब्लम जो है, वो एक आम आदमी का अनवेर होना है, या फिर एक आम आदमी को इतना डरा दिया गया है, एक और जिसकी असमत रेजी होती है, रिपोर्ट लिखाने जाए, तो पुलिश आले उसकी मा को रेप कर देते हैं, एक रेप विक्टिम जो बेल पर छूट कर आता है, वो आके वापस रेप कर देता है, यह मुल्की कंडिशन हो गई है, एक साल में 35,000, 36,000 रिकोर्ड आकड़े हैं, और जो रिकोर्ड नहीं होत कि बुड़ी आउरत सेफ नहीं, उपर से दलिक, फिर शेडिूल थास, या फिर आइडेंटिटी बेस क्राइम जो अलग है, मुसल्मान आउरत को देखने हैं, उसके साथ अलग होता है, हराश्मेंट अलग होता है, मार्किट प्लेस, वर्क प्लेस, पब्लिक प्लेस कहीं नह इस मुल्क को भारत माता की जै कह कह के नारे लगाते हैं, उसी माता की इतनी बड़ी हुर्मती की उसी की बहु बेटियों को असमत रैजी की जाती है, अब आप बताईए, यहां तक के जो हमारी एक्टिमिस्स जेल में है, उनके उपर अभी तक कोई क्राइम सावित नहीं है अगर वो जेल में, क्यों, क्योंकि उन्होंने मूँ खोला, इसी परे से, लिंचिंग बुल्डोजर, असाम के डिटेंशन क्या है, बेहिस्सा बुरी हालात में अड़तों को भा रखा जाता है, मतलो हम इतनी तकलीफ के हालात में रखा जाता है कि हम बयान भी नहीं कर सकते, कोई इसके सूद लेने वाला नहीं है, मौधी जी बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, इतना जूट, और उसके बाद इतना प्रोपोगेंटा, मैं समझती हूँ, ये पूछना और कहना बेकार होगा कि वेर इस दा गौ